वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, यहाँ पर हम लोग कवर अप कर रहे हैं इंडियन हिस्ट्री के 3000 से ज़्यादा क्वेश्चंस और ये वो क्वेश्चंस हैं जो आपके समीक्षा अधिकारी में 100 परसेंट आने वाले हैं। मतलब इंडियन हिस्ट्री की अगर मैं बात करूँ और उसमें तकरीबन आप समझो कि 25 से लेकर 30 क्वेश्चन के बीच में आएँगे, इससे ज़्यादा भी नहीं आएँगे और शायद इससे कम भी ना आए, ठीक है। मतलब 25 से 30 के बीच में कहीं नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे इंडियन हिस्ट्री के। इसमें से आप मान के चलो ये जो हमारे 3000 क्वेश्चन हैं, यहाँ से आपको तकरीबन तकरीबन 22 से लेके 24 तक इतने क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। 100 परसेंट मैं आपको बता रहा हूँ। सो अगर आपने अभी तक फॉलो करना स्टार्ट ना किया हो हमारी इस सीरीज़ को, ज़रूर करिए, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है ये। और अगर आप चाहें इसका पीडीएफ परचेज करना तो इसके लिए आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और वहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर दे रखे हैं study for civil services के, उन ऑफिशियल कॉन्टैक्ट नंबर्स पर कॉल करिए और कॉल करके आप इस पीडीएफ का डिमांड कर सकते हैं, ठीक है। बहरहाल फ्री ऑफ कॉस्ट आप ईजिली यहाँ पर सारे इन क्वेश्चंस को देख सकते हैं और कहीं अगर आप माइक्रो नोट्स बना रहे हैं तो उसको आप बनाते रहिए। और पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो सबसे पहले उस काम करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, उसके बाद नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस करिए, फिर जाइए प्लेलिस्ट में और हर एक वीडियो को देख डालिए, चाहे वो इंडियन हिस्ट्री के हो गए, चाहे वो इंडियन ज्योग्राफी के हो गए, दोनों को कवर अप किया हुआ है। चलिए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस एक ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जिसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव जो था उसको पारित किया गया था। थोड़ा सा पीछे चलते हैं, पीछे चलते हैं यानी कि हम बात कर रहे हैं किसकी, 1928 की। 1928 में नेहरू रिपोर्ट ये सामने आती है। उसके बाद भाई ब्रिटिश गवर्नमेंट से डिमांड करी जाती है कि नेहरू रिपोर्ट पर आगे मतलब कुछ काम करा जाए, उसको जो है स्वीकार करा जाए। अल्टीमेटम दिया गया सरकार को कि एक साल के अंदर स्वीकार कर लो, नहीं करोगे तो फिर आगे हम कार्रवाई करेंगे, जन आंदोलन करेंगे, उसका आपको सामना करना पड़ेगा। अब सरकार की तरफ से तो ऑब्वियसली बात है कि कोई आंसर मिलने से रहा कि वो ब्रिटिश सरकार थी, उनको तो मतलब नहीं था किसी बात से, वो समझते थे कि ये तो ऐसे ही चल रहा है और होता रहेगा, यहाँ पर जन आक्रोश तो कभी आएगा नहीं। वैसे भी हिंदुस्तान की जनता जो है बहुत ही कम मतलब रिवोल्ट करती है, इनके बस का वैसे भी नहीं जब तक इनको कोई लीड करने वाला ना हो। लेकिन हाँ, ये बात ज़रूर है कि अगर एक बार भड़क गए और एक बार बातें समझ में आ गई तब इन्हें रोक पाना नामुमकिन सी बात है। सो अब क्या हुआ कि भाई चलो 1928 की ये रिपोर्ट आई, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उसको मतलब कोई तवज्जो नहीं दी, उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। अब उसके बाद दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में ये जो कांग्रेस का सेशन हुआ ये ऐतिहासिक कांग्रेस सेशन था। क्यों? क्योंकि इसमें यहाँ पर जो था ये प्रस्ताव पारित करा गया पूर्ण स्वराज का, ठीक है। अब इसमें अध्यक्षता किसने करी? पंडित नेहरू।
जिनको आज जो है बहुत क्रिटिसाइज़ करा जाता है। मुझे लगता है आप में से जो लोग मेरी बात सुन रहे हैं बहुत सारे लोग इस बात से एग्री करते होंगे कि बिना पंडित नेहरू के बारे में जाने, बिना उस टाइम को जाने जिस टाइम हिंदुस्तान में एक सुई नहीं बन सकती थी, उस व्यक्ति ने मतलब धीरे धीरे करके बिल्ड कर दिया कंट्री को। मतलब एकदम जो अंदर गर्त में धसी, धसा हुआ हमारा देश था, उसको कहाँ से कहाँ तक लेके आ गए। अगर मतलब कांग्रेस का कंट्रीब्यूशन नहीं है देश को बनाने में तो मुझे लगता है फिर हिंदुस्तान का जो आधुनिक हिंदुस्तान है, उसका अस्तित्व मानने पर ही आपको जो है शक करना पड़ जाएगा। बहरहाल, यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी? पंडित नेहरू की। पंडित नेहरू ये अध्यक्ष रहे थे उस सेशन में जिसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित करा गया दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में। ये पॉइंट आपको याद रखना है, 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस, ये डेट एज इट इज याद रखना, पूछी जाएगी आपसे। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ये वो तारीख है जब पंडित नेहरू ने झंडा फहराया था। कहाँ?
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, आप बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
पर रावी नदी के तट पर। और रावी नदी मतलब लाहौर की मैं बात कर रहा हूँ, लाहौर में रावी नदी के तट पर भारतीय स्वतंत्रता का तिरंगा झंडा वहाँ पर फहराया गया था पंडित नेहरू के द्वारा। ठीक है, सो इस डेट को आप ज़रूर याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये डेट है। और ये जो हमने कांग्रेस के सेशन की बात करी है, ऐतिहासिक लाहौर सेशन है, इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आ चुके हैं। चलिए अब मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अर्धरात्रि में भारतीय राष्ट्र ध्वज यानी कि तिरंगा जो है वो किसने फहराया था? ऑब्वियस सी बात है, अभी हमने बात करी है इसके बारे में, हम जान रहे हैं कि पंडित नेहरू ने ये काम किया था, रावी नदी के तट पर किया था। अगला क्वेश्चन इसी के ऊपर बेस्ड है कि स्वतंत्रता का नवग्रहित तिरंगा पहली बार कब फहराया गया? पंडित नेहरू के द्वारा फहराया गया रावी नदी के तट पर लाहौर में। कांग्रेस का लाहौर सेशन उन्नीस सौ उनतीस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इतिहास से जब आप प्रेम करना शुरू करोगे ना, प्रेम करने का मतलब ये कि बस डूब के देखो, उस समय को जीना सीखो, उस समय को जीना जब आप सीख जाओगे तो आप यकीन मानो कि आप सारी बातें भूल जाओगे। जैसे मैंने यहाँ पर अभी इनकरेक्ट ऑप्शन को चूज़ कर दिया था, आपका 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस यहाँ पर चूज़ करना है। मतलब इतिहास जब आप देखना शुरू करोगे ना, स्पेशली अगर मैं मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की बात करूँ तो ये तो अभी मतलब कितने ही साल हुए ही हैं। अगर आप इसके बारे में जानना शुरू करोगे, देखना शुरू करोगे, पढ़ना शुरू करोगे, आपको चीज़ें रटनी नहीं पड़ेंगी, चीज़ें खुद ब खुद आपको यहाँ पर याद हो जाएंगी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, इसमें पूछा गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित अधिवेशन में से किस एक की अध्यक्षता पंडित नेहरू के द्वारा सर्वप्रथम की गई थी। यहाँ पर इस वर्ड को याद रखना बेहद ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर सर्वप्रथम जो है इसको यहाँ पर मेंशन किया गया है। अब ये कौन सा कांग्रेस सेशन है? अब ऑब्वियस सी बात है, अभी हम इतनी सब बात कर चुके हैं लाहौर अधिवेशन की, तो ये लाहौर अधिवेशन ही यहाँ पर हमारा कांग्रेस सेशन होगा, ठीक है, जिसमें पंडित नेहरू ने पहली बार कांग्रेस की अध्यक्षता की। अब यहाँ पर जब मैं बात कर रहा हूँ कि पहली बार अध्यक्षता की, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि पहली बार ये कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे और बाकी सारी बातें अभी हम जान ही चुके हैं इस अधिवेशन के बारे में, सो इसको यहाँ पर याद रखिएगा, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पर और याद रखिएगा कि 26 जनवरी इसको स्वतंत्रता दिवस मनाने का निश्चय किया गया था, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का जो प्रस्ताव था उसको पारित किया गया था और इसी में ही 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निश्चय किया गया था। कौन सी डेट को? 26 जनवरी को, ठीक है। चलो इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में से किसमें कांग्रेस का पूर्ण स्वराज, ये तो उसको घोषित करा गया, लक्ष्य जो था कांग्रेस का उसको पूर्ण स्वराज घोषित करा गया। अब ये कौन सा था भैया? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस का था। सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर हमारा आ जाएगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो ये अबुल कलाम आज़ाद थे, ये जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, सुभाष चंद्र बोस। तो अभी आप सारी बातें जान चुके हैं। मुझे नहीं लगता कि इन क्वेश्चंस को आप कभी भी आप गलत कर पाओगे, हंड्रेड परसेंट आपको याद रहेगा। कोई इसका मतलब ही नहीं है कि आपको चीज़ें यहाँ पर याद ना रहें। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इसमें यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पारित संकल्प में शामिल नहीं था। अब कौन सा इसमें शामिल नहीं था आपको ये बताना है। सो ये भारत की विदेश नीति की घोषणा, पूर्ण स्वराज के लक्ष्य की घोषणा, सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने की तैयारी और स्पर्शता उन्मूलन। तो यहाँ पर अगर हम बात करें 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को घोषित जो संकल्प पत्र था लाहौर अधिवेशन का, उसमें क्लियरली ये बात मेंशन थी कि इसमें जो आपका ये भारत की जो विदेश नीति है इसकी घोषणा, पूर्ण स्वराज के लक्ष्य की घोषणा, सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने की तैयारी, ये तीनों इंक्लूडेड थे। लेकिन जो अस्पृश्यता उन्मूलन था ये इसका लक्ष्य नहीं था। तो आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन डी। सो एक बार इसको यहाँ पर समझ लेते हैं कि इसमें क्या-क्या स्पष्ट किया गया। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस का जो लाहौर अधिवेशन का संकल्प पत्र था, इसमें बोला गया कि गोलमेज सम्मेलन से कोई लाभ नहीं होने वाला है। नेहरू कमेटी की डोमिनियन राज्य के दर्जे की योजना उसको समाप्त किया जा रहा है। अब जो है शब्द स्वराज, इसका अर्थ होगा पूर्ण स्वतंत्रता, हमें फुल इंडिपेंडेंस चाहिए, हम किसी के डोमिनेंस में नहीं रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा अखिल भारतीय कांग्रेस जब उचित समझेगी नागरिक अवज्ञा आंदोलन उसको स्टार्ट किया जाएगा, या फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर नागरिक अवज्ञा आंदोलन इसको शुरू कर दिया जाएगा। इसमें कहीं भी अस्पृश्यता उन्मूलन का कोई उल्लेख नहीं था, ठीक है। सो ये चीज यहाँ पर आपको याद रखनी है। चलिए मूव ऑन करते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अच्छा, यहाँ पर एक चीज और बताएँ कि 1921 का जो कांग्रेस अधिवेशन था उसमें सबसे पहली बार भारत की जो विदेश नीति थी उसके बारे में बोला गया था कि भारत की एक विदेश नीति होनी चाहिए। ये कब बोला गया था? 1921 के कांग्रेस के अधिवेशन में, ठीक है। इसको भी यहाँ पर याद रखिएगा कि पहली बार जब विदेश नीति की बात हुई थी इंडिया की, तब ये 1921 का कांग्रेस अधिवेशन था। बाकी इसमें भी ये बात मेंशन्ड थी। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें कि पूर्ण स्वराज संकल्प को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में किसने प्रस्तुत किया? आंसर तो मुझे लगता है आपको एकदम सही से पता ही है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। सो ये जो लाहौर अधिवेशन हुआ था इसमें पंडित नेहरू द्वारा इसको तैयार किया गया था और प्रस्तुत किया गया था। ये पूर्ण स्वराज का जो संकल्प था और इस अधिवेशन में जो उन्होंने अपनी अध्यक्षता में भाषण दिया था उसमें उन्होंने ये बात क्लियरली बोली थी कि आज हमारा लक्ष्य सिर्फ एक है, स्वाधीनता, और स्वाधीनता ही हमारा लक्ष्य है। हमारे लिए स्वाधीनता है पूर्ण स्वतंत्रता, यानी कि हमें किसी के डोमिनेंस में नहीं रहना है, हमें चाहिए पूरी आज़ादी। और लाहौर अधिवेशन की बात करें तो इसमें नेहरू समिति की जो रिपोर्ट थी इसको निरस्त कर दिया गया था, उसको निरस्त घोषित कर दिया गया था, जिसमें केवल डोमिनियन स्टेटस की मांग की गई थी। सो नेहरू रिपोर्ट को यहाँ पर खारिज करते हुए यहाँ पर बात हुई थी कि हमें अब पूर्ण स्वतंत्रता चाहिए, ठीक है। चलो मूव ऑन करते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें पूछा गया है कि दांडी यात्रा के साथ निम्नलिखित में से क्या प्रारंभ हुआ था। अब ये होम रूल आंदोलन था या फिर ये आपका असहयोग आंदोलन था, सविनय अवज्ञा आंदोलन था, या फिर ये भारत छोड़ो आंदोलन था। सो मुझे लगता है आपको एकदम अच्छे से पता है ये वाली बात कि आंसर क्या होगा हमारा, ऑप्शन सी, यानी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 का था, इसका तो कोई मतलब ही नहीं है। असहयोग आंदोलन आपका 1920 के आसपास का था, ये भी कोई मतलब नहीं है। होम रूल आंदोलन की बात करें, इससे तो कोई मतलब नहीं, तो और पुराना था, ठीक है। सो यहाँ पर अगर हम बात करें महात्मा गांधी की, तो 12 मार्च 1930 को उन्होंने दांडी मार्च शुरू करा था। ये डेट एज इट इज याद रखना, 12 मार्च 1930, ठीक है। 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी ने अपना दांडी मार्च स्टार्ट किया था। उन्होंने साबरमती आश्रम से अपने जो साथी थे उनको चुना था और सत्याग्रह के लिए वो कूच कर दिए थे। 24 दिन वो चले थे, 24 दिनों की उनकी यात्रा थी। आज की डेट में अगर आप देखो तो कहते हैं ना कि इतिहास खुद को दोहराता है, तो अभी जब राहुल गांधी ने कश्मीर, कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक की यात्रा करी तो वो भी ऐतिहासिक थी और मुझे नहीं लगता कि किसी भी और लीडर में इतनी कुव्वत है कि वो ऐसा कोई काम कर सके। कितना डिमिनिश कर लिया गया राहुल गांधी की पर्सनैलिटी को, बट स्टिल उन्होंने जो ये यात्रा करी उसने मतलब इतिहास को याद दिला दिया, ये तो बात सही है, ठीक है। और उनकी जो पर्सनैलिटी है खुद की उसको भी एकदम से बदल के रख दिया। हज़ारों करोड़ रुपए जो लगाए गए थे उनको डिमिनिश करने में, उनकी पर्सनैलिटी को ख़राब करने में, सब एक झटके में बदल दिया। तो ये एक शायद गांधी जो सरनेम लगा हुआ है उसी का इम्पैक्ट है। सो यहाँ पर हम महात्मा गांधी की बात कर रहे हैं कि 12 मार्च 1930 को उन्होंने अपनी पदयात्रा स्टार्ट करी थी, दांडी मार्च के नाम से इसे हम जानते हैं। 24 दिन की लंबी यात्रा थी, 6 अप्रैल 1930 को। ये डेट्स एज इट इज़ याद रखना, एक भी डेट मिस मत करना, एग्जामिनेशन में डेट वाइज भी पूछा जाएगा। सो 6 अप्रैल 1930 को डांडी में सांकेतिक रूप से इन्होंने नमक कानून जो था उसको भंग किया था। और इस तरीके से अगर हम कहें तो नमक को मतलब नमक कानून जो था उसको तोड़ के एक औपचारिक रूप से सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्टार्ट किया गया था। सो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और आज का ये आखिरी क्वेश्चन होगा कि गांधी जी ने डांडी यात्रा प्रारंभ कहाँ से की थी। अभी आपने जाना है इस बात को, इसमें कोई शक हो ही नहीं सकता, आपको कोई डाउट नहीं हो सकता कि गांधी जी ने कहाँ से अपनी ये डांडी यात्रा शुरू करी थी। तो सही आंसर यहाँ पर हमारा क्या आएगा? ऑप्शन बी, सॉरी हाँ ऑप्शन बी यानी कि साबरमती। साबरमती से उन्होंने ये चीज़ स्टार्ट करी थी। सो दोस्तों इसी के साथ अब आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। ये सेशन आपको कैसा लगा यार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो it's my humble request to you कि अगर सफल होना चाहते हो तो इस सीरीज़ को बिल्कुल मिस मत करो, अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर इसको शेयर करो और चैनल पर आज और अभी जुड़ जाओ। ठीक है, सो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then thank you so much और प्लेलिस्ट में जाकर प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखना। Bye bye.